हेलो गाइस गाइस आज की इस वीडियो में हम Instagram का अकाउंट परमानेंट डिलीट कैसे करते हैं इस बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे, क्योंकि Instagram की ऐप में आपको अकाउंट डिलीट करने का कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर इंस्टा को ओपन कर लिया है, लेकिन आप जब अपने प्रोफाइल पिक्चर पर जाते हो तो यहाँ पर अकाउंट डिलीट करने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। तो सिंपली आपको यहाँ पर जो तीन लाइन्स दिखाई दे रही है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स देखने को मिलेगी, सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हेल्प का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, हेल्प के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको हेल्प सेंटर का एक ऑप्शन जो है वो सेकंड नंबर पर देखने को मिल रहा है, तो हेल्प सेंटर पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर ये ब्राउजर ओपन करने के लिए कह रहा है, तो मैं क्रोम ब्राउजर से इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो है हेल्प सेंटर हमारा ओपन हो चुका है, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। यहाँ आपको तीन लाइंस दिखेगी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद मैं इसे इंग्लिश सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो यहाँ पर मैंने इंग्लिश सिलेक्ट कर लिया है और इसके बाद आपको यहाँ पर मैनेज your account का ऑप्शन सेकेंड नंबर पर देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डिलीट your account का एक ऑप्शन यहाँ देखने को मिलेगा, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेकंड नंबर का ऑप्शन देखने को मिलता है, how do I delete my Instagram account, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेना है यहाँ पर, और आपको यहाँ पर जो है एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिलीट your account. यहाँ पर जो है लिंक बनी हुई है अकाउंट डिलीट के लिए, तो डिलीट your account ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो है अब ये हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड मांग रहा है, तो हमें हमारे Instagram अकाउंट का यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पर जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल देता हूँ। तो गाइज मैंने यहाँ पर मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है वो डाल दिया है और अब हम यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है अब लॉगिन हो रहा है और यहाँ पर जो है मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है लॉगिन हो चुका है, इसे मैं सेव कर देता हूँ। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है डिलीट your account, तो यहाँ पर जो है कुछ रीजंस वगैरह मांगे जाते हैं, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपको जो भी रीज़न है यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से कोई भी एक रीज़न सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि क्रिएट सेकेंड अकाउंट, इसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो है सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद ये यहाँ पर हमें हमारा पासवर्ड डालने के लिए कह रहा है, तो मैं यहाँ पर जो है मेरा Instagram का जो पासवर्ड है उसे यहाँ पर डाल देता हूँ। तो गाइज मैंने यहाँ पर जो है पासवर्ड एंटर कर लिया है और अब ये यहाँ पर पूछ रहा है डिलीट जो मेरा यूजर नेम है delete wish dot nine eight six one, तो ये जो अकाउंट है अब ये परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं जब डिलीट के ऊपर क्लिक करूंगा तो अकाउंट जो है डिलीट हो जाएगा। और यहाँ पर एक छोटी सी नोट भी देखने को मिल रही है कि ये जो अकाउंट है परमानेंटली डिलीट दिसंबर एट यानी आठ दिसंबर को परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो अब मैं यहाँ पर डिलीट पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर ये फिर से एक बार परमानेंटली डिलीट के लिए ओके मांग रहा है तो इसे ओके कर देते हैं और ये जो अकाउंट है अब मेरा डिलीट हो चुका है। Your account will be deleted on December eight two thousand twenty one. तो यहाँ पर आपको नोट देखने को मिल रही है कि ये जो अकाउंट है ये अब 8 दिसंबर को परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। यानी जो इसका जो अकाउंट है अगर आप फिर से लॉगिन करना चाहते हो तो 8 दिसंबर से पहले फिर से अपना यूजर नेम पासवर्ड डाल के आप इस अकाउंट को रिकवर कर सकते हो। अगर आपको परमानेंटली डिलीट करना ही है तो आपको 8 दिसंबर तक इसे लॉगिन नहीं करना है और उसके बाद ये अकाउंट जो है परमानेंटली डिलीट हो जाएगा और आपको फिर से नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। अगर आपको यही अकाउंट फिर से रिकवर करना है तो आप इस तरह से 30 दिन के अंदर फिर से लॉगिन करके अपने अकाउंट को रिकवर कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत ही जल्द मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।